Assalamu alaikum, I'm Shazia Aslam and you are watching my channel Noble English. Today I am going to teach you the correct use of preposition. मेरी लास्ट वीडियो में मैंने आपको इन, एट, ऑन, ऑन टू और अपॉन का यूज़ सिखाया था कि किस तरह जुमले में इनको आपने यूज़ करना है। आज की इस वीडियो में हम मज़ीद preposition करने वाले हैं। उनमें से सबसे पहली वाली हमारी है टू। टू हम यूज़ करते हैं को की सेंस के लिए। जब किसी जुमले में को की सेंस आए तो टू लगाएंगे, ठीक है। और इसके साथ ही हम करेंगे Towards, जिसका मीनिंग है की तरफ। जब किसी जुमले में की तरफ की सेंस आए तो हम Towards लगाएंगे। For example, example number first देखें, I am going to school, मैं स्कूल जा रहा हूँ, यानी स्कूल को जा रहा हूँ। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें, he is going to hospital, वो हॉस्पिटल जा रहा है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें, he wants to meet you, he wants to meet you, वो आपसे मिलना चाहता है। अब सिर्फ ये जाने की सेंस के लिए ही नहीं यूज़ होता, को की सेंस के लिए नहीं यूज़ होता, बल्कि ये पर्पस के लिए भी यूज़ होता है। यानी कि यहाँ पे एक पर्पस यूज़ हुआ है, यानी कि पर्पस के लिए यूज़ हो सकता है टू। अब यहाँ पे पर्पस क्या है, ही वांट्स टू मीट, मिलना उसका मकसद है। He wants to meet you, वो आपसे मिलना चाहता है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें, we want to live, हम जिंदा रहने के लिए कमाते हैं। यहाँ पे भी पर्पस भी है और यहाँ पे टू वर्ब के साथ भी लगा है, यानी कि टू प्लस इन्फिनेटिव, यानी कि फर्स्ट फॉर्म के साथ भी टू लगा दें, टू के साथ फर्स्ट फॉर्म लगाएं तो वो इन्फिनेटिव बन जाता है। तो पर्पस के लिए भी ये यूज हुआ है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें, They came here to play. यहाँ पे वो खेलने के लिए आए। अब मकसद क्या था? खेलना, लेकिन अब देखें फर्स्ट फॉर्म के साथ टू लगाया हमने, यहाँ जाने के लिए लगाया को की सेंस में, पर्पस के लिए भी, और साथ ये इन्फिनेटिव भी बनाया हमने इसको। नेक्स्ट एग्जांपल देखें, वी वी वर्क, हम काम करते हैं From nine to six, नौ बजे से छः बजे तक हम काम करते हैं। अब यहाँ पे ये लिमिट को जाहिर कर रहा है, काम की लिमिट को जाहिर करने के लिए भी टू यूज होता है। अब हम Towards को देखते हैं कि Towards किस तरह सेंटेंस में यूज होता है। उसकी एग्जांपल देखें। फर्स्ट एग्जांपल देखें Towards की, I am going toward school, मैं स्कूल की तरफ जा रहा हूँ। अब इसका मकसद स्कूल, स्कूल में ही नहीं जाना, बल्कि स्कूल के दाएं बाएं किसी भी तरफ जाना है। ठीक है, यहाँ पे पहले जिक्र किया था I am going to school, तो वो तो स्कूल ही जा रहा हूँ। ठीक है, यहाँ पे जो है ना वो स्कूल के दाएं जाएं किसी भी दाएं बाएं किसी भी तरफ जाने का जिक्र है। नेक्स्ट देखें, Sana is coming towards our home. Sana हमारे घर आ रही है, हमारे घर की तरफ आ रही है। अब हमारे घर ही नहीं बल्कि दाएं जाएं दाएं बाएं हो सकता है किसी तरफ भी जाना उसको। नेक्स्ट एग्जांपल देखें, He is going towards hospital.
वो हॉस्पिटल की तरफ जा रहा है। अब इसमें भी हॉस्पिटल ही नहीं बल्कि दाएं बाएं उसके किसी भी तरफ वो हॉस्पिटल के पास जा रहा है, लेकिन जो है ना वो हॉस्पिटल नहीं जा रहा, Towards हॉस्पिटल, हॉस्पिटल की तरफ जा रहा है। हमारी सेकंड preposition है From, जिसका मतलब है से। जब किसी जुमले में से की सेंस आए तो हम From यूज़ करते हैं। अगर कोई चीज़ कहीं से निकल कर आ रही हो तो From यूज़ करते हैं। For example, this bus travels from Minchinabad to Bahawalpur. ये बस मिंचनाबाद से बहावलपुर तक सफ़र करती है। अब यहाँ पे ये मिंचनाबाद से निकल कर बहावलपुर जा रही है, इसलिए ये हमने यूज़ किया From। और अभी जो मैंने टू समझाया था, अब देखो ये जाने का, जाने के लिए टू यूज़ करते हैं, ठीक है। और जब कोई कहीं से आ रहा हो तो फिर हम From यूज़ करते हैं से, ठीक है। अब नेक्स्ट देखें ये किसके लिए From यूज़ होता है। From सम प्लेस, किसी जगह के लिए भी यूज़ होता है। For example, I am coming from Lahore, मैं लाहौर से आ रहा हूँ, ठीक है, लाहौर से आ रहा हूँ। जाने के लिए टू, आने के लिए From, ठीक है। दे केम From पार्क, वो पार्क से आए, ठीक है, पार्क से आए, से की सेंस भी आ रही है और आने की। We use we are from Karachi, हम कराची से हैं, ठीक है, ये भी प्लेस को शो कर रहे हैं ना कि से हैं, कराची से हैं, ठीक है, और प्लेस भी शो इसमें हो रही है थ्री सेंटेंसेस में। यू कैन सी यहाँ पे भी From यूज किया, यहाँ पे भी, लेकिन प्लेस के लिए यूज किया हमने। अब नेक्स्ट देखें ये किसके लिए From यूज होता है, पॉइंट ऑफ टाइम के लिए, यानी कि आपने टाइम को जो है ना वो बताना है कि जो है ना, और टाइम के साथ से को भी मेंशन करना है। For example, I will work from ten o'clock, मैं दस बजे से काम करूंगी। अब आपने क्या किया है, टाइम का जिक्र किया है कि दस बजे से, तो टाइम के साथ हम जो है जब से की सेंस आए तो हम फिर From लगाएंगे, ठीक है। I work from ten to five, मैं दस बजे से पाँच बजे तक काम करती हूँ, ठीक है, दस बजे से। अब से की सेंस आई है ना सेंटेंस में, दस बजे से पाँच बजे तक, लिमिट भी आ गई है, जो पहले अभी मैंने जब आपको टू का यूज समझाया था तो तब लिमिट का भी हमने जिक्र किया था कि लिमिट के लिए टू यूज करते हैं, तो यहाँ पे देखिए लिमिट भी आ गई है दस बजे से पाँच बजे तक सुबह के, तो I work from ten to five.
तो यहाँ पे From की सेंस आ रही है से की। From का एक और यूज़ देखें, From एनी सोर्स, किसी ज़रिए से। जब कोई किसी ज़रिए से हम कोई काम करें तो तब भी हम From यूज़ करेंगे। For example, I heard it from Ali, मैंने अली से ये सुना, ठीक है, अली के ज़रिए यानी कि अली से सुना, अली एक सोर्स बन गया यहाँ पे और जुमले में से की सेंस भी आ रही है, ठीक है। I wrote it from the book, मैंने इसे किताब से लिखा। अब हमारा सोर्स है बुक, तो लिहाजा जो है यहाँ पे हमने सोर्स के लिए From यानी कि से यूज किया। He is buying it from the shop, वो दुकान से ये खरीद रहा है, तो दुकान जो है वो एक सोर्स बन गई है, लिहाजा जो है सोर्स के लिए हमने From यूज किया। This letter is from the principal, ये खत प्रिंसिपल से है यानी प्रिंसिपल की तरह से है, से है, तो यहाँ पे जो है ना प्रिंसिपल एक सोर्स है और यहाँ पे उसके लिए हमने From यूज किया। और From किसके लिए यूज होता है? टेलिंग अ काज, वजह बताने के लिए भी From यूज करते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये देखें, she is suffering from fever, वो बुखार में मुब्तला है यानी बुखार से ही, बुखार से वो बीमार है, तो यहाँ पे वजह बताने के लिए हमने From यूज किया। They died from hunger, वो भूख से मर गए, तो यहाँ पे भी एक रीजन बयान किया है यानी कि काज बयान की है, इसलिए हमने उसके साथ From यूज किया। अब हमारी थर्ड preposition है ऑफ, किसी सतह से अलग होने के लिए, जिसका मतलब है हम ऑफ यूज करते हैं। जब कोई ऑब्जेक्ट किसी सतह से अलग होता है तो वहाँ ऑफ यूज किया जाता है, ठीक है। अगर मैं कहूँ कि पेन को मेज से उठा लो, जब पेन को उठाया जाएगा तो वो टेबल की सतह से अलग होगा, यहाँ पर से के लिए ऑफ का यूज किया जाना चाहिए। बंदर पेड़ से कूदा, जैसे कि एग्जाम्पल में monkey jumped off the tree, ठीक है, बंदर पेड़ से कूदा। जब बंदर पेड़ से कूदेगा तो वो पेड़ की सतह को छोड़ेगा, यहाँ पर से के लिए ऑफ का यूज किया जाना चाहिए। इसी तरह जहाज से उतरने के लिए हम गेट ऑफ का वर्ड यूज करते हैं, ठीक है, तो क्योंकि वो जहाज से उतरेंगे और उसकी सतह को छोड़ेंगे। जब जहाज उड़ने लगता है तो उसके लिए हम यूज करते हैं टेक ऑफ। तो टेक ऑफ का लफ्ज हम यूज करते हैं कब? जब जहाज उड़ने लगता है तो वो जमीन की सतह को छोड़ेगा क्योंकि उसने उड़ने के लिए अपनी सतह छोड़ी है, ठीक है। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें, I pick the mobile off the bed, मैंने मोबाइल को बिस्तर से उठाया। जब मैं मोबाइल को बिस्तर से उठाऊंगी तो वो बिस्तर एक सतह है, मोबाइल इस सतह को छोड़ेगा। यहाँ से के लिए ऑफ का यूज किया जाना चाहिए, जिस तरह के यहाँ पे यूज हुआ है।
अब यहाँ पे From का यूज नहीं करना हमने, ठीक है, यहाँ पे Off का यूज करना। I am wiping off the screen, मैं स्क्रीन को, मैं स्क्रीन, मैं स्क्रीन को साफ कर रही हूँ। जब मैं धूल को हटाऊंगी तो वो स्क्रीन की सतह को छोड़ेगी, ठीक है। तो यहाँ पे धूल को हटाऊंगी स्क्रीन से तो वो धूल जो स्क्रीन की सतह को छोड़ देगी, इसलिए मैंने Off लगाया। Move the cup off the table, ठीक है, मेज से यानी टेबल से कप हटा दो। जब टेबल से कप को हटाएंगे तो कप जो है वो टेबल की सतह को छोड़ेगा, उससे अलग होगा। तो इसलिए कोई भी चीज़ जब किसी सतह से अलग होती है तो हम उसके लिए यूज़ करते हैं Off, यानी कि O double F. Next example देखें, leaves are falling off the tree, पत्ते दरख्त से गिर रहे हैं, ठीक है। अब हमने दरख्त से यूज किया है तो ये सतह को, दरख्त की सतह को छोड़ रहे हैं, तो पत्ते जो है ना वो दरख्त से गिर रहे हैं, तो इसलिए हमने Off यूज किया क्योंकि वो अपनी सतह छोड़ रहे हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल देखें, he is getting off the bus, वो बस से उतर रहा है। अब वहाँ बस से उतर रहा है तो बस की सतह को छोड़ा है, तो इसके लिए हम क्या यूज करेंगे, Off। अब हमारी नेक्स्ट preposition है सिंस, इसका मतलब भी से होता है, लेकिन ये किस सेंस में यूज होगा देखें, जब किसी जुमले में फिक्स टाइम के साथ से लगकर आता है तो सिंस यूज करते हैं। मसलन दो बजे से, पाँच बजे से, दस बजे से, दो हज़ार पंद्रह से, दो हज़ार सोलह से, कोई भी सन हो सकता है, सुबह से, शाम से, टू ओ क्लाक। अब हम English में कैसे यूज करेंगे, दो बजे से, टू ओ क्लाक। देखें ज़रा नंबर एक पे देखें सिंस का इस्तेमाल कैसे करना है। टू ए एम सुबह के दो बजे, टू पी एम शाम के दो बजे, कोई भी टाइम हो सकता है, दो के अलावा थ्री ओ क्लॉक भी हो सकता है, तीन बजे भी हो सकता है। Three o'clock, two o'clock, ठीक है, नेक्स्ट देखिए सिंस किसके साथ यूज होगा, ईयर के साथ, ईयर के साथ, 1998, 2005, 2009, कोई भी सन हो सकता है। और देखिए सिंस किसके साथ आएगा, ये फिक्स टाइम के साथ आता है, मंडे, ट्यूसडे, हफ्ते का कोई सा भी दिन हो सकता है ये, संडे। और देखिए सिंस किसके साथ आएगा, सिंस मॉर्निंग, सुबह के साथ, इवनिंग के साथ, since evening, since afternoon, since night. और सिंस का यूज देखें किसके साथ होगा, सिंस यस्टरडे, कल से, डे बिफोर, एक दिन पहले, इसके लिए, डे बिफोर यस्टरडे यानी कि परसों के लिए। और सिंस यूज होगा चाइल्डहुड, बचपन के लिए, सिंस चाइल्डहुड, सिंस बर्थ, पैदाइश के लिए, सिंस दैट डे, उस दिन के लिए, कोई भी हो, since my dad was born, उस वक्त से जब से मेरे अब्बा जान पैदा हुए, उस वक्त से। अब हम एग्जाम्पल में देखते हैं कैसे यूज़ होगा और ये कब यूज़ होता है सिंस और ये टाइमिंग वगैरह जब फ्यूचर हो या पास्ट हो या प्रेजेंट, ठीक है, तीनों ज़माने हो, उनका परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस हो, ठीक है। ये सिंस यूज़ होगा फिक्स टाइम के लिए और ज़माना कौन सा होगा ये मैं इधर लिख देती हूँ, प्रेजेंट, फ्यूचर पास्ट या प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस, ठीक है, जिसमें हैज बीन, हैव बीन या फिर हैड बीन और इसके अलावा विल हैव बीन भी हो सकता है। इनके साथ सिंस यूज होता है और फिक्स टाइम होता है। यहाँ पे लिख देती हूँ फिक्स टाइम के लिए। एग्जाम्पल देखें सेंटेंसेस में किस तरीके से सिंस यूज होता है। Ali has been walking since four o'clock. Ali चार बजे से चहलकदमी यानी कि वॉक करता रहा है। अब यहाँ पे ये देखिए टेंस पता चल रहा है, यहाँ पे ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है, हैज बीन आया, यूज हुआ इसमें, और इसमें फिक्स टाइम भी है, इसलिए हमने सिंस यूज किया इसके साथ। आगे देखें, I have been playing since morning, मैं सुबह से खेलता रहा हूँ। अब देखो से की सेंस आ रही है ना जुमले में, और फिक्स टाइम भी है और, और यहाँ पे परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस भी है। She has been here since yesterday, वो कल से यहाँ पर रही है। अब इसमें भी तीनों चीज़ें हैं, देखो फिक्स टाइम भी है, यस्टरडे का को भी मेंशन किया है, से भी आ गया इसके साथ, और टेंस जो है ना परफेक्ट कंटिन्यूस भी है, ये प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस है। Neha has been weeping since noon, दोपहर से ही नेहा रोती रही है, यानी कि काम मुकम्मल भी है, जारी भी है, ये भी प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस है। आ, इसकी वीडियो मेरी आप Tenses वाली वीडियो में से देख सकते हैं, जो मैंने लास्ट, मेरी लास्ट वीडियोस में है प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूस टेंस की, मैंने ये अच्छे तरीके से उसमें समझाया भी है, उसमें सिंस और फॉर का यूज़ भी मैंने बताया है। अब इसी के साथ हम वीडियो एंड करते हैं। I hope this video will be helpful for you in your studies. Please like and share it with your friends. Take care. Allah Hafiz.